हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि आपको कभी यूरिन पास करने में जब प्रॉब्लम हो तब आपको क्या करना चाहिए। वीडियो को मैं आगे बढ़ाऊं उसके पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारी फैमिली और भी बड़ी हो सके और इसमें और भी ज़्यादा से ज़्यादा मेंबर्स को ये जानकारी मिल सके कि कुछ हेल्थ रिलेटेड इश्यूज़ होते हैं जिसमें उन्हें पता नहीं होता कि उन्हें क्या करना चाहिए, उसमें वो क्या कर सकते हैं। मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि आपके लिए ऐसे ही वीडियो बना सकूँ जो आपके रूटीन लाइफ में आपको बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन कॉज करती है, आपको बहुत ज़्यादा टेंशन देती है कि हमको क्या करना चाहिए ऐसे सिचुएशन में। तो आप इन वीडियोस को देखकर ख़ुद ये डिसीजन ले सकते हैं कि असल में ये प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व करना चाहिए। तो अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचा पाऊँगी और हमारी फैमिली और बड़ी हो पाएगी। तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपको यूरिन पास करने में कोई तकलीफ़ होती है तो आपको उसे कैसे मैनेज करना चाहिए। यूँ तो यूरिन पास करने के लिए नॉर्मली आपको कोई ज़्यादा तकलीफ़ नहीं होती है, अच्छे से यूरिन पास हो जाता है, आपको बहुत ज़्यादा इसके पीछे मशक्क़त करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। पर कुछ ऐसे सिचुएशंस होते हैं जहाँ पर आपको यूरिन पास करने में तकलीफ़ होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप हॉस्पिटल में एडमिट हैं और उस वक्त आपकी कोई ऑपरेशन हुई है, यूरिन पास करने के लिए आपको नली लगाई गई है और जब नली निकाल देते हैं तो निकाल देने के कुछ टाइम तक कई लोगों को ऐसी तकलीफ़ होती है कि वो यूरिन पास कर नहीं पाते। कई बार ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा एज हो जाता है तो उस वक्त भी उन्हें यूरिन पास करने के लिए थोड़ी तकलीफ़ होती है। कई बार ऐसा भी होता है कि आपको सडनली ये कहा जाता है कि यूरिन टेस्ट के लिए सैंपल चाहिए तो यूरिन तुरंत चाहिए होगा, तो उस वक्त आप सोचते हैं कि मैं सडनली यूरिन कैसे पास करूं। तो ये टेक्निक्स जो मैं आज आपको बताने जा रही हूँ, आप इन टेक्निक्स को फॉलो कर सकते हैं। हो सकता है इनमें से कोई भी एक टेक्निक आपके लिए वर्क कर जाए, हो सकता है कि ये टेक्निक आपके ऊपर वर्क ना भी करे, पर हर इंसान की बॉडी क्योंकि अलग-अलग होती है तो आप एक ट्रायल ले सकते हैं कि ये टेक्निक फ़ॉलो करने से आपको अगर यूरिन पास हो जाती है तो ये आपके लिए सक्सेसफुल होगी। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं।
हम में से बहुत से लोग इस तरह की प्रॉब्लम से एनकाउंटर करते हैं, ज़्यादातर एज ए नर्स। जब आप नर्स हैं और आपके पेशेंट्स आपसे कंप्लेन करते हैं कि हमको यूरिन पास करते नहीं बन रहा है तो हम क्या करें। अगर आप खुद भी ऐसी तकलीफ़ों का सामना कर रहे हैं या आपके कोई छोटे बच्चे हैं जो हॉस्पिटलाइज्ड हैं, जिनको यूरिन पास करने में तकलीफ़ हो रही है, तो आप इन सारे टिप्स को फॉलो करके देख सकते हैं और और ये एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं कि आपके लिए ये यूज़फुल होगा या नहीं। सबसे पहले आप यूरिन पास करने के लिए ये एक टेक्निक कर सकते हैं कि आप जब बाथरूम में जाते हैं तो वहाँ जाकर आप टैप ऑन कर सकते हैं। कई बार ये देखा गया है कि टैप से जब पानी निकलता है तो उसकी आवाज़ से आपको यूरिन आने की स्टिमुलेशन होती है। अगर ये आपके लिए सक्सेसफुल नहीं हुआ तो आप दूसरी एक टेक्निक भी फॉलो कर सकते हैं, जहां आप जैसे ही वॉशरूम में गए तो वहां जाकर आप फ्लश ऑन कर दीजिए। फ्लश के ऑन करने से भी कई बार आपको यूरिन करने की टेंडेंसी आती है। इसके अलावा आप अपने जेनाइटल एरिया पे, यानी कि वो एरिया जहाँ से यूरिन पास होता है, वहाँ पर आप थोड़ा पानी डाल सकते हैं। कई बार थोड़ा पानी छिड़कने से भी वहाँ पर आपको टेंडेंसी आती है कि आपको यूरिन पास करना है। इसके अलावा आप एक और टेक्निक फॉलो कर सकते हैं जहाँ पर आप जब बच्चों को टॉयलेट ट्रेनिंग दी जाती है तो यही चीज़ वहाँ भी यूज़ की जाती है। आप साउंड कीजिए, जब भी आप यूरिन पास करना चाहें तो आप साउंड निकालिए, तो ऐसे साउंड से भी कई बार आपको यूरिन करने की टेंडेंसी आती है। तो ये सारे टेक्निक्स आप फॉलो कर सकते हैं और देख सकते हैं कि इनमें से कौन सी टेक्निक आप पर काम करती है। कई बार ये टेक्निक्स पेशेंट्स पर काम कर जाती है और उनकी यूरिन करने की जो तकलीफ़ है वो दूर हो जाती है। तो आप भी इन्हें अपना कर देखिए और कोशिश करके देखिए कि आपके ऊपर कौन सी टिप यूज़फुल साबित होती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसे और लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि उन्हें भी पता चल सके। कई बार आपको जब यूरिन पास करने में तकलीफ़ होती है तो वैसे समय में आपको क्या करना चाहिए, Natural Methods जो आपको यूरिन पास करने में हेल्पफुल साबित होंगे। तो मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।